नमस्कार मित्रों, आज हम पढ़ रहे हैं कुंवर नारायण की काव्य विमर्श की कविताएँ, Kavita ke Bahane और Baat Sidhi Thi Par। आप देख रहे हैं अपना चैनल Cbse Hindi with MathuraDas। आज हम पढ़ रहे हैं आरोह भाग दो, जो कि कक्षा बारह के लिए हिंदी आधार की पाठ्य पुस्तक है। इसके काव्यखंड का पाठ तीन, कुंवर नारायण की कविताएँ, Kavita ke Bahane और Baat Sidhi Thi Par। देखते हैं लेखक का परिचय। कुंवर नारायण का जन्म सन 1927 ईस्वी में फैजाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ। आपने लखनऊ विश्वविद्यालय से अंग्रेजी में एमए किया। आपको प्रारंभ से ही घूमने फिरने का शौक था, इस कारण आपने विभिन्न देशों की यात्राएं की, जिसमें चीन, रूस आदि प्रमुख हैं। आपने युग चेतना, नया प्रतीक तथा छाया नामक पत्रिकाओं के संपादक मंडल का प्रतिनिधित्व किया। उत्तर प्रदेश राज्य की संगीत नाटक अकादमी के आप उपाध्यक्ष भी रहे। आपने सन 1950 ईस्वी के आसपास के समय काव्य लेखन प्रारंभ किया। आपकी प्रारंभिक कविताएँ अंग्रेजी भाषा में जबकि बाद की हिंदी में लिखी। आप अज्ञेय के तार सप्तक के तीसरे सप्तक के प्रमुख कवि रहे। देखते हैं रचनाएँ। कविता संग्रह है चक्रव्यूह, तीसरा सप्तक, परिवेश हम तुम, परिवेश हम तुम, अपने सामने, कोई दूसरा नहीं, इन दिनों, हाशिए के बहाने, Kavita ke Bahane. खंड काव्य है आत्मजयी और वाजश्रवा के बहाने। कहानी संग्रह है आकारों के आसपास। समीक्षा विचार है आज और आज से पहले। मेरे साक्षात्कार, साहित्य के कुछ अंतर्विषयक संदर्भ। संकलन है कुंवर नारायण संसार, चुने हुए लेखों का संग्रह। कुंवर नारायण उपस्थिति, चुने हुए लेखों का संग्रह है ये भी। कुंवर नारायण चुनी हुई कविताएँ और कुंवर नारायण प्रतिनिधि कविताएँ। इनको पुरस्कार और सम्मान भी मिले। लेखन कार्य में सराहनीय योगदान के फलस्वरूप आपको व्यास सम्मान, प्रेमचंद्र सम्मान, प्रेमचंद पुरस्कार, मध्य प्रदेश सरकार का तुलसी पुरस्कार, हिंदुस्तानी अकादमी पुरस्कार, उन्नीस सौ पचानवे का साहित्य अकादमी पुरस्कार, वर्ष 2005 का ज्ञानपीठ पुरस्कार और 2009 का पद्म भूषण सम्मान से आपको सम्मानित किया गया। साहित्यिक योगदान आपका देखते हैं हिंदी के क्षेत्र में। भाषा और विषय की विविधता उनकी कविताओं के विशेष गुण माने जाते हैं। उनमें यथार्थ का खुदरापन भी है और सहज सौंदर्य भी। कुंवर नारायण को हिंदी भाषी समाज में पर्याप्त सम्मान प्राप्त है। उनके काव्य में आम आदमी के यथार्थ जीवन की मार्मिक अभिव्यक्ति हुई है, इसलिए संशय, संभ्रम, प्रश्नानुकूल, प्रश्नानुकूलता उनकी कविता के बीज शब्द हैं।
उन्होंने कविता के अलावा चिंतन परक लेख, कहानियाँ और सिनेमा तथा अन्य कलाओं पर भी समीक्षाएँ लिखी। आप नई कविता आंदोलन के प्रसिद्ध कवि रहे। देखते हैं पाठ का परिचय। Kavita ke Bahane, यहाँ दो कविताएँ हैं। पहली कविता है, उसका पाठ परिचय देखते हैं। Kavita ke Bahane कविता में कवि ने बताया है कि कवि किस प्रकार कल्पना को माध्यम बनाकर कविताएँ करता है। वह कभी चिड़िया बनकर अपनी कल्पनाओं की उड़ान भरता है तो कभी फूलों की भांति अपने भावों को खिलने देता है और कभी बच्चों के सपनों की भांति असीम कल्पनाएँ करने लगता है। कविता उसके लिए खेल मात्र है। शब्दों के इस खेल में जड़, चेतन, अतीत, वर्तमान और भविष्य सभी उपकरण मात्र हैं। कवि अपनी रचनाओं में सभी बंधनों, सभी सीमाओं को तोड़ देता है। दूसरी कविता है Baat Sidhi Thi Par. कवि ने इस कविता में भाषा की सहजता पर बल दिया है। इस बात को कहने के लिए कुछ खास शब्द होते हैं। हर बात को कहने के लिए कुछ खास शब्द होते हैं। अच्छी बात अच्छी कविता का बनना सही बात का सही शब्द से जोड़ना होता है और जब ऐसा संयोग होता है तो बिना किसी अतिरिक्त प्रयास के एक अच्छी कविता बन जाती है। भाषा के उचित प्रयोग का न होना साधारण सी बात को भी जटिल बना देता है। एक बार जटिलता आ जाने पर यह बढ़ती जाती है और वक्ता इस शब्द जाल में और फंसता चला जाता है। इसलिए बात को कहने में सरलता और सहजता को महत्व देना चाहिए। देखते हैं कविता। कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने। कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने। बाहर भीतर इस घर उस घर कविता के पंख लगा उड़ने के माने चिड़िया क्या जाने। कविता का प्रसंग देखते हैं। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता Kavita ke Bahane से उद्धृत है, जिसके रचयिता कुंवर नारायण जी हैं। Kavita ke Bahane कविता आपके कविता संग्रह इन दिनों से ली गई है। इसमें कविता लिखते समय तरह तरह की कल्पनाएँ कवि किस तरह करता है उसके विषय में बताया गया है। देखते हैं व्याख्या। प्रस्तुत कविता में कवि रचना करते समय कवि के मन की कल्पना, काल्पनिक उड़ान के विषय में बताते हुए कहता है कि चिड़िया की उड़ान के समान कविता भी उसके मन की एक उड़ान है, किंतु दोनों में अंतर यह है कि कवि जब कोई कविता रचता है तो उसकी इस काल्पनिक उड़ान को चिड़िया समझ नहीं पाती। कवि काल्पनिकता उड़ान के समय किसी भी विषय की बाहरी व आंतरिक गहराई में खो जाता है। उसका मन कल्पना रूपी पंखों को लगाकर प्रत्येक घर अर्थात स्थान स्थान तक पहुँच जाता है। कोई भी सीमा उसे रोक नहीं पाती। इस कवि के कल्पना के पंख लगाकर उड़ने का अर्थ चिड़िया जान नहीं पाती।
कविता एक खिलना है फूलों के बहाने, कविता का खिलना भला फूल क्या जाने। बाहर भीतर इस घर उस घर बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। कविता एक खेल है बच्चों के बहाने, बाहर भीतर यह घर वह घर सब घर एक कर देने के माने बच्चा ही जाने। देखते हैं व्याख्या। कवि के अनुसार कविता की रचना करते समय कवि का मन फूलों की भांति खिल उठता है, किंतु उसके आनंद का अनुभव केवल कवि ही ले सकता है। कवि जो अपने विचारों की व्यक्ति कविता के माध्यम से करता है, उसके भावों को फूल समझ नहीं सकते। कविता रचते समय कवि का मन एक घर से दूसरे घर अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान तक घूमता रहता है। सुख का अनुभव किसी व्यक्ति को तभी हो सकता है जब उसने दुख देखा हो। कवि को दुख के बाद ही सुख का अनुभव होता है, किंतु फूल सदैव खिलते रहते हैं। फूल कभी भी कवि के समान अनुभव नहीं कर सकते। कवि का मन कविता रचते समय बच्चों के समान भी होता है। कवि अपनी कविता की रचनाओं के माध्यम से बच्चों के समान ही खेलने लगता है, खेलने लग जाता है। उसका मन एक स्थान से दूसरे स्थान तक चलता रहता है। कवि रूपी बच्चा सभी घरों को एक समान ही समझता है, उसके अंदर अपना पराया कुछ नहीं, वह तो सभी को समान समझने लगता है। यह तो कवि रूपी बच्चा ही जान सकता है। देखते हैं क्या है इसमें विशेष। सरल व सहज खड़ी बोली की कविता है। कविता में लाक्षणिकता है। शांत रस मुक्त छंद की यह रचना है। मानवीकरण अनुप्रास अलंकार का प्रमुखतः प्रयोग हुआ है। कवि व बाल मन में समानता दर्शाई गई है। काव्य संसार की अपार संभावनाओं का वर्णन यहाँ किया गया है। अब देखते हैं दूसरी कविता, Baat Sidhi Thi Par. Baat Sidhi Thi Par एक बार भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा तोड़ा मरोड़ा घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए, लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। देखते हैं प्रसंग। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता Baat Sidhi Thi मगर से उद्धृत है, जिसके रचयिता कुंवर नारायण जी हैं। कवि के अनुसार भाषा में शब्दों के अनुचित प्रयोग से इसमें सरलता की जगह जटिलता आ जाती है। व्यक्ति इसमें उलझकर इसके अर्थ को खो बैठता है और अपनी बात को समझाने के उद्देश्य को पूरा नहीं कर पाता। व्याख्या देखते हैं। कवि कहता है कि वह अपने विचारों को सीधे साधे ढंग से कहना चाहता था, किंतु किंतु उसे साहित्यिक रूप देने के चक्कर में भाषा थोड़ी सी जटिल बन गई। इस परिस्थिति से इस परिस्थिति से निकलने और अपने विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए उसने अपनी भाषा को तोड़ मड़ोड़ कर बदलने की कोशिश भी की, किंतु वह शब्दों के जाल में ऐसा फंसा कि फिर इधर उधर घूमकर भी वह सफल ना हो पाया। कवि अपने भावों और विचारों को भली भांति लोगों को समझाना चाहता था। उसने पूरा प्रयास किया, किंतु वह ऐसा करने में समर्थ ना हो सका। वह अपने विचारों को सरलता से समझाना चाहता था, परंतु उसके साथ इससे विपरीत स्थिति हो गई। उसकी बातें और अधिक उलझती चली गईं। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेच को खोलने की बजाय उसे बेतरह बेतहाशा कसता चला जा रहा था, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की सबासी और वाह वाह। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। जो जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह भाषा में बेकार घूमने लगी। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोंक दिया। देखते हैं व्याख्या। कवि कहता है कि उसने बिना सोचे समझे साहित्यिक भाषा में कविता करना प्रारंभ किया। साहित्यिक शब्दों से भरे होने के कारण कविता साहित्यकारों को अच्छी लगने लगी। बहुत से सुनने वाले तमाशबीनों की सबासी ने कवि को अपनी कविता में और अधिक क्लिष्ट साहित्यिक शब्दों को रखने की प्रेरणा दी, परंतु इससे साधारण जनता को उसकी बात समझ न आ सकी। उसकी बात लोगों के हृदय तक पहुंचकर लोगों को आनंदित तो न कर सकी, बल्कि अपने उद्देश्य से भटक गई। कवि को प्रारंभ से ही शब्दों के जाल में फंस जाने का डर था और अंत में उसके साथ ऐसा ही हुआ। सामान्य जनता को बात ना समझ समझा पाने पर उसने कई शब्दों का जबरदस्ती प्रयोग करना प्रारंभ किया। इससे उस बात की महत्वता समाप्त हो गई। अंत में कवि ने अपनी भाषा रूपी पेच की कील पेच भाषा रूपी पेच को कील की तरह ठोक कर अर्थात किसी तरह अपनी बात को पूर्ण करके बचने की कोशिश की, जिससे वह बात अर्थात कविता या भाषा या बात प्रभावहीन हो गई, उसका प्रभाव समाप्त हो गया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से न तो उसमें कसाव था। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पहुँचते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? कवि कहता है कि भाषा में शब्दों का असंगत चयन ऊपर से तो सही लगता है, परंतु उसमें किसी को आकर्षित करने की शक्ति नहीं रह जाती। उसकी बात स्पष्ट थी, किंतु उसने इसके लिए सही शब्दों या भाषा का प्रयोग नहीं किया। बात या भाषा एक शैतान बच्चे की तरह उससे खेल रही थी। इसके परिणाम स्वरूप साधारण सी प्रतीत होने वाली बात जटिलता में इस तरह फंस गई कि उसे सुलझाने में कवि को पसीने आने लगे। कवि को पसीना पहुँचते देख भाषा ने उससे कहा, क्या तुमने कभी भाषा को सहजता से व्यवहार में लाना नहीं सीखा? अर्थात यदि वह भाषा के शब्दों का चयन उचित तरह से करता तो इस अवस्था से शायद उसे गुजरना न पड़ता।
देखते हैं क्या है इस कविता में विशेष। खड़ी बोली मुक्तक छंद की कविता है, रोचक मुहावरेदार भाषा है, उपमा, रूपक, अनुप्रास व मानवीकरण अलंकार का प्रयोग हुआ है। भाषा की जटिलता पर कटाक्ष किया गया है। कवि व कविता की आडंबरपूर्ण भाषा पर व्यंग किया है। कवि कविकर्म को पूरी ज़िम्मेदारी से करने की सलाह देता है। तो यह था आज का पाठ, Kavita ke Bahane और Baat Sidhi Thi Par कविताएँ, जिसके लेखक कुंवर नारायण जी थे। और आगे फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। हमें ज़रूर बताएँ आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। हमारे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक अवश्य कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो तक पहुंचाएँ, जिससे सभी को इसका लाभ हो सके और हमारे मेहनत का हमें पूर्ण फल मिल सके। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। नमस्कार।